हेलो स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है Central Nervous System। जो नर्वस सिस्टम होता है उसके दो पार्ट हैं, Central Nervous System और peripheral nervous system. Central nervous system जो है उसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में स्पाइनल नर्व और क्रेनियल नर्व आते हैं, जो हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। Central nervous system includes brain and spinal cord. ठीक है जी। ये जो ब्रेन होता है, ब्रेन ये हाईएस्ट कोऑर्डिनेटिंग सेंटर है। ब्रेन स्कल में होता है या क्रेनियम में होता है या ब्रेन बॉक्स में होता है। जो हमारी खोपड़ी होती है, खोपड़ी में ब्रेन प्रेजेंट होती है, खोपड़ी में, इसको स्कल कहा जाता है। प्रोटेक्शन देता है स्कल इसको, क्रेनियम ब्रेन को प्रोटेक्शन देता है। इसका वेट 1220 से लेकर 1400 ग्राम तक होता है ब्रेन का वेट। और ब्रेन के ऊपर तीन कवरिंग होती हैं, ब्रेन के ऊपर तीन कवरिंग होती है। जैसे अखरोट जो होता है उसके ऊपर अंदर गिरी होती है, उसके ऊपर कवर होता है। ऐसे ही हमारे पास तीन कवरिंग है ब्रेन के ऊपर। आउटर मोस्ट कवर को बोलते हैं ड्यूरा मैटर, मिडल को बोलते हैं आर्किनॉइड और इनर मोस्ट को बोलते हैं पाया मैटर। ये तीन मेनिंजेस बोलते हैं इनको। तीन कवरिंग होती हैं ब्रेन की। पाया मैटर और आर्किनॉइड जो है, पाया मैटर और आर्किनॉइड के बीच में जो जगह होती है उसको बोलते हैं सब आर्किनॉइड स्पेस। और आर्किनॉइड और ड्यूरा मैटर के बीच में जो जगह होती है इसको बोलते हैं सब ड्यूरल स्पेस। ये जो सब आर्किनॉइड स्पेस है, जो पाया मैटर और आर्किनॉइड के बीच में स्पेस होती है, इसमें होता है सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ। एक फ्लूइड होता है जिसका नाम है सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। और जो आर्किनॉइड और ड्यूरा मैटर है, इसके बीच में जो स्पेस होती है इसको सब ड्यूरल स्पेस बोलते हैं। यहाँ भी फ्लूइड होता है, मगर ये सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड नहीं होता है। ये जो सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड है इसका काम ये होता है कि ये शॉक एब्जॉर्बर है। ठीक है, शॉक एब्जॉर्बर। जैसे हमारे बाइक में, गाड़ियों में शॉकर लगे होते हैं जो शॉक को एब्जॉर्ब करते हैं, जैसे सोफे में स्प्रिंग लगते हैं वो शॉक एब्जॉर्बर होते हैं, ऐसे ही सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है। और ये क्या करता है कि exchange of food material, waste respiratory gases, देखो जो खाना वगैरह है उसका एक्सचेंज भी सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड करता है, वेस्ट मटेरियल भी ये एक्सचेंज करता है और रेस्पिरेटरी गैसेस भी ये एक्सचेंज करता है और बाकी मटेरियल भी ये एक्सचेंज करता है। ये इसका दूसरा काम है। ठीक है, ये, अ, फूड को एक्सचेंज करता है, जैसे फूड को सेल तक पहुंचाता है। वेस्ट मटेरियल वहाँ से निकलता है, वो भी सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड के द्वारा बाहर निकलता है। रेस्पिरेटरी गैस ऑक्सीजन जो है वो अंदर जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर, ये सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड इनको कैरी करता है। ठीक है जी, ये जो कंसेप्ट है ये ब्रेन का है, ब्रेन। फिर मैं बोलूँगा ब्रेन प्रेजेंट होता है ब्रेन बॉक्स में या क्रेनियम। वेट है 1220 टू 400 ग्राम्स। इसके तीन कवर होते हैं ब्रेन के, जिसको कहा जाता है meninges, M E N I N G S. Outer होता है ड्यूरा मैटर, मिडल होता है ऑर्किनाइड और पाया मैटर होता है inner most layer of the brain. Pia mater और ऑर्केनाइड की, पाया मैटर और ऑर्केनाइड के बीच में जो जगह होती है सब ऑर्केनाइड स्पेस बोलते हैं। इसमें सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ होता है। ऑर्केनाइड और ड्यूरा मैटर के बीच में जो स्पेस होती है सब ड्यूरल स्पेस होती है, इसमें भी फ्लूइड होता है मगर वो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड नहीं होता है। तो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड का काम है shock absorber, exchange of food material, waste, respiratory gas and other material. देखो यहाँ पे this is for example brain और ये स्पाइनल कॉर्ड है, Central nervous system में जो आता है ये ब्रेन, ये स्पाइनल कॉर्ड। यहाँ पे क्या होता है कि जो ब्रेन से चीज़ें निकलती हैं, सॉरी ब्रेन से जो नर्व्स निकलते हैं, नर्व्स ब्रेन से जो नर्व्स निकलते हैं इसको बोलते हैं हम क्रेनियल नर्व्स। यह cranial, C R A N I A L, cranial nerves जो निकलते हैं ब्रेन से, क्रेनियल नर्व्स। स्पाइनल कॉर्ड से भी नर्व्स निकलते हैं, इनको बोलते हैं स्पाइनल नर्व्स, स्पाइनल नर्व्स। ठीक है जी, cranial nerve and spinal nerve. ये जो क्रेनियल नर्व है ये वो नर्व्स होते हैं जो ब्रेन से निकलते हैं। स्पाइनल नर्व्स वो नर्व्स होते हैं जो स्पाइनल कॉर्ड से निकलते हैं, और ये पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बनाएगा जो दूसरे टॉपिक में पढ़ेंगे हम। ठीक है, और ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड ये Central nervous system में आता है। This is brain and this is spinal cord, ये Central nervous system में आता है। ब्रेन से जो नर्व्स निकलते हैं क्रेनियल नर्व, और ये जो स्पाइनल कॉर्ड से नर्व निकलते हैं स्पाइनल नर्व इनको बोला जाता है, जो कि हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। होपफुली आपने ये Central nervous system समझा होगा। Central nervous system में ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड आता है। ये जो लिखा गया है यही आपको याद रखना है, 10th क्लास के लिए है। कोई भी कंफ्यूजन मैसेज ज़रूर करना या यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर लिखोगे आप। ठीक है जी, थैंक यू सो मच.